आप देख रहे हैं TNB.
Police police एक ऐसा सरकारी नौकर होता है जिसे जनता की सुरक्षा करनी होती है। लेकिन तब क्या हो जब पुलिस वालों से खुद उनकी ही महिला पुलिसकर्मी सुरक्षित महसूस ना करे? तब क्या हो जब रक्षक ही भक्षक बनने को तैयार बैठा हो? आज हम आपको एक ऐसी ही पुलिस स्टेशन के बारे में बताने वाले हैं जहां के पुलिस अधिकारी खुद ही सेक्स से जुड़े मामलों के आरोपी हैं। जी हाँ, सही सुना आपने। ऐसे में मन में सवाल आते हैं कि आखिर क्या किया है इन अधिकारियों ने और कुछ ऐसा करने के बाद भी यह लोग अपने पद पर कैसे बरकरार है। तो आइए आपको विस्तार से बताते हैं इस अजीबोगरीब पुलिस स्टेशन के बारे में। ब्रिटेन में एक ऐसा पुलिस स्टेशन है जिसे सेक्सिएस्ट पुलिस स्टेशन कहा जाता है। आप सोच रहे होंगे कि एक पुलिस स्टेशन को ऐसा नाम क्यों दिया गया है। तो आपको बता दें कि इस पुलिस स्टेशन में काम कर रहे अधिकांश पुलिस वालों के खिलाफ खुद ही सेक्स से जुड़े मामले दर्ज है, जिसमें से कईयों को निकाला जा चुका है तो कई लोगों को वार्निंग दी जा चुकी है। इसके साथ ही आपको बता दें कि इस पुलिस स्टेशन के सभी अधिकारी शीर्ष अधिकारियों के निशाने पर है। एक अधिकारी ने कहा भी कि पुलिस वाले पुलिस स्टेशन में बहुत बार आपत्तिजनक स्थिति में पाए गए और बहुत बार गंदे और भद्दे तस्वीरें भी शेयर करते नजर आए। सिलसिला यही नहीं थमता, इस पुलिस स्टेशन के पुलिस वाले स्कॉट सर्विस में भी शामिल है। इनकी हरकतों को देखते हुए अब इन पुलिसकर्मियों के व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप की भी जांच की जा रही है, जहां से ये पता चला कि इस ग्रुप में भी इन लोगों ने काफी भद्दी और आपत्तिजनक बातें की है, जिसके बाद इन ग्रुप्स को भी बंद करवाया जा चुका है। सेक्सेस पुलिस की चीफ तानिया जोन्स ने कहा कि पुलिसकर्मियों को प्रोफेशनलिज्म मेंटेन करना चाहिए और ऐसा कोई भी काम करने से बचना चाहिए जिसके वजह से इनके ऊपर सख्त कार्रवाई हो सकती है। इसके साथ ही इस पुलिस स्टेशन के सुर्खियों में आने का कारण एक ताज़ा मामला है, जहां एक पुलिसकर्मी ने खुद के पुलिस स्टेशन की महिला पुलिसकर्मी के साथ बदसलूकी की और उस महिला पुलिसकर्मी का स्कर्ट उठा दिया। एक बार और इसी पुलिसकर्मी ने एक और महिला पुलिसकर्मी को जबरन किस करने की भी कोशिश की थी, जिसके बाद भी ऐसे पुलिसकर्मी को वार्निंग दी जाती है और ये अपने पद पर रौब जताते हुए दिखाई देते हैं। क्या सरकार का ऐसे पुलिसकर्मियों को लेकर रवैया सही है? सबसे बड़ा सवाल ये है कि जहां पुलिस स्टेशन में खुद महिला पुलिसकर्मी सुरक्षित नहीं है, वहां क्या ये पुलिसकर्मी किसी और महिला के साथ सही करेंगे? क्या ये उनके साथ इंसाफ करेंगे? जवाब आपको भी पता है और हमें भी। बस सरकार सब देखते हुए भी चुप्पी साधे बैठी है और इंतजार कर रही है कि जिस दिन कुछ बड़ा हादसा हो जाएगा तब इनकी आंखें खुलेगी। खैर, अब वक्त ही बताएगा कि सरकार ऐसे पुलिसकर्मियों के लिए सख्त कानून बनाती है या नहीं। तब तक के लिए देश और दुनिया से जुड़ी अपडेट्स के लिए टीएनबी के साथ बने रहें।
हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।